अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सलाम का जवाब कमेंट में हमेशा की तरह देंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आइए शुरू करते हैं। पहला सवाल है, इन्फ्लुएंज़ा के वायरस कहाँ होते हैं? मरीज़ के हाथ में, मरीज़ के लुआब में, पानी में या खाने में? ये सवाल जमात पंजुम माहौल का मुताला सबक नंबर तेईस मुतअद्दी अमराज से मुताल्लिक़ है और इसका सही जवाब है मरीज़ के लुआब में। इन्फ्लुएंज़ा के जो वायरस होते हैं वो मरीज़ के लुआब में होते हैं, जो मरीज़ के थूकने, खांसने या छींकने से हवा में फैल जाते हैं। तनफ़्फ़ुस के ज़रिए ये जरासीम आसपास के लोगों के जिस्म में दाखिल होते हैं, इसलिए खुली जगहों पर ना थूकना चाहिए ना खांसना चाहिए। अगला सवाल है, ये हवा के ज़रिए फैलने वाली बीमारी है। टाइफाइड, हैज़ा, असहाल, स्वाइन फ्लू। और इसका सही जवाब है स्वाइन फ्लू। स्वाइन फ्लू हवा के ज़रिए फैलने वाली बीमारी है। हवा के ज़रिए हलक और सीने के अमराज का फैलाव होता है, मसलन देख, स्वाइन फ्लू वगैरह। इसलिए खांसते और छींकते वक्त मुंह और नाक पर रुमाल रखने के लिए कहा जाता है। अगला सवाल है, ये पानी के ज़रिए फैलने वाली बीमारी है। टाइफाइड, हैज़ा, असहाल या मुंदरजा बाला तमाम। और सही जवाब है मुंदरजा बाला तमाम, यानी टाइफाइड, हैज़ा, असहाल ये पानी के ज़रिए फैलने वाली बीमारियां हैं। टाइफाइड, हैज़ा, असहाल आंतों के अमराज के जरासीम, इसी तरह इरखान के जरासीम मरीज़ के फुजले में होते हैं। पानी में इस फुजले के मिलने से अमराज के जरासीम पानी में दाखिल होते हैं। ऐसे जरासीम के ज़रिए आलूदा पानी पीने से ये जरासीम पानी पीने वालों के आंतों में दाखिल हो जाते हैं और इन्हें मर्ज़ लाहक हो जाता है। अमराज के फैलाव को रोकने के लिए पानी के ज़ख़ीरे के करीब नहाने, कपड़े धोने, नदी के किनारे अजाबत करने से हमेशा परहेज़ करना चाहिए। अगला सवाल है, ये ग़िज़ा के ज़रिए फैलने वाली बीमारी है। टाइफाइड, हैज़ा, असहाल या दिख। और सही जवाब है असहाल।
ये ग़िज़ा के ज़रिए फैलने वाली बीमारी है। मक्खियाँ गिलाज़त पर बैठती हैं। मरीज़ के फुज़ले पर मक्खियाँ बैठें तो फुज़ले में मौजूद जरासीम मक्खियों के पैरों और इनके जिस्म से चिपक जाते हैं। यही मक्खियाँ जब ग़िज़ा पर बैठती हैं तो अमराज के जरासीम ग़िज़ा में दाखिल हो जाते हैं। ऐसी ग़िज़ा के खाने से अमराज के जरासीम इंसान के जिस्म में दाखिल होते हैं और वो मर्ज़ में मुब्तला हो जाता है। इसलिए ग़िज़ा हमेशा ढांक कर रखना चाहिए। अगला सवाल है, ये मच्छर के ज़रिए फैलने वाली बीमारी है। टाइफाइड, हैज़ा, असहाल या मलेरिया? और इसका सही जवाब है मलेरिया। मलेरिया मच्छर के ज़रिए फैलने वाली बीमारी है। आप जानते हैं कि मखसूस किस्म के मच्छर के काटने से मलेरिया होता है। मलेरिया से मुतासरा शख्स को जब मच्छर काटता है तो मरीज़ के खून में मौजूद मलेरिया के जरासीम मच्छर के ज़रिए चूसे गए खून के साथ इसके जिस्म में दाखिल हो जाते हैं। ये मच्छर जब सेहतमंद इंसान को काटता है तो मलेरिया के जरासीम इस शख्स के जिस्म में मुंतकिल हो जाते हैं और वो शख्स मलेरिया में मुब्तला हो जाता है। मच्छर, पिस्सू जैसे कीड़ों के ज़रिए अमराज का फैलाव होता है, इसलिए ऐसे कीड़ों की अफजाइश को रोकना चाहिए। अगला सवाल है, ये जिल्दी बीमारी है। टाइफाइड, ख़ारिश, असहाल या मलेरिया? और सही जवाब है ख़ारिश। ख़ारिश जिल्दी बीमारी है। ख़ारिश के अलावा दाद भी जिल्दी मर्ज़ है। इनके जरासीम जिल्द पर परवरिश पाते हैं। ऐसे मरीज़ की जिल्द को छूने से या इसके कपड़े इस्तेमाल करने से दूसरों को भी वही जिल्दी मर्ज़ हो सकता है। इसलिए एक दूसरे के बग़ैर धुले हुए कपड़े इस्तेमाल ना करें। अगला सवाल है, लोग एक ही वक्त में किसी मुतादी मर्ज़ में मुब्तला हों तो उसको क्या कहा जाता है? आम मर्ज़, मर्ज़ की वबा या जानलेवा मर्ज़ या फ्लो? और इसका सही जवाब है मर्ज़ की वबा। लोग एक ही वक्त में किसी मुतादी मर्ज़ में मुब्तला हों तो उसको मर्ज़ की वबा कहा जाता है। इन्फ्लुएंज़ा, आशुब चश्म जैसे अमराज के जरासीम हवा के ज़रिए तेज़ी से फैलते हैं, इसलिए एक ही वक्त कई लोग इन अमराज में मुब्तला हो सकते हैं। किसी अवामी ज़ख़ीरे का पानी हैज़ा जैसे मर्ज़ के जरासीम के ज़रिए आलूदा हो तो इस पानी को पीने वाले तमाम लोगों को हैज़ा होने का अंदेशा रहता है। किसी जगह बहुत ज़्यादा मच्छर हों तो वहाँ कई अफराद मलेरिया में मुब्तला हो सकते हैं। किसी मुकाम पर कई लोग एक ही वक्त में किसी मुतादी मर्ज़ में मुब्तला हो जाएं तो उसे मर्ज़ की वबा कहते हैं। अगला सवाल है, दूध से दही बनने का अमल किसकी वजह से होता है? अमल तबखीर, अमल तकसीर, खुर्दबीनी जानदार या अमल तकसीफ़। और इसका सही जवाब है खुर्दबीनी जानदार। तमाम खुर्दबीनी जानदार अमराज का बायस नहीं बनते, बल्कि कुछ खुर्दबीनी जानदार इंसान के लिए मुफीद होते हैं। दूध से दही बनने का अमल खुर्दबीनी जानदारों के वजह से होता है। इसके अलावा अम्बोली, इडली, डोसा के लिए भिगे हुए आटे में खुर्दबीनी जानदारों की वजह से खमीर पैदा होता है। अगर आपने वीडियो यहाँ तक देखा है तो आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्त अहबाब में इस वीडियो को शेयर करें। और अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो आपसे गुजारिश है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें।